Welcome back on my channel commercewithme. आज इस वीडियो में मैं आपको MCom final year ABST examination 2024 के important question बताने वाली हूँ, जो आपके 2024 में आने के चांसेस है बहुत ज़्यादा। ठीक है, अगर आप rajasthanuniversity से हो तो इस वीडियो को ज़रूर ज़रूर देखना। और important question आपको मैं बताने वाली हूँ, cost analysis and cost control. कई कई स्टूडेंट्स इस सब्जेक्ट को प्रीवियस में ही ले लेते हैं और कई स्टूडेंट्स इसे फाइनल में लेते हैं। तो आप अगर आप प्रीवियस ईयर के स्टूडेंट्स हो तो भी ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल है। अगर आप फाइनल ईयर स्टूडेंट हो mcom के और ABST है आपके पास, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत यूज़फुल होने वाली है। ठीक है, अब मैं आपको यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट इलस्ट्रेशंस बताऊंगी और इलस्ट्रेशन में कौन सी बुक के बताऊंगी। बुक है आपका ओसवाल, मोदी और मंगल। ठीक है, अगर आपको फिर भी कोई भी डाउट है, डाउट होता है तो आप मुझे कमेंट में बताइए, फिर भी मैं आपको एक आ, फोटो बता देती हूँ, आपको इमेज बता देती हूँ कि ये बुक कौन सी है। ठीक है, बुक है आपकी cost analysis and cost control. ये देख लीजिए कि कैसे दिखती है बुक, और ऑथर आप देख लीजिए ओसवाल, मोदी एंड मंगल, ये इनके ऑथर है। इस बुक के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन बनता है आपका rajasthanuniversity में, और इसमें जो इलस्ट्रेशन होते हैं वही आपके प्रीवियस लास्ट ईयर पाँच साल के पेपर्स में आए हुए, आए हुए हैं। तो उसके बेसिस में, बेसिस पे मैं आपको important question बताऊंगी आज। तो स्टार्ट करते हैं यूनिट वाइज, यूनिट वाइज क्वेश्चन बताना। ठीक है, यूनिट फर्स्ट की बात करते हैं। यूनिट नंबर फर्स्ट में आपका एक थ्योरी एक प्रैक्टिकल आता है, पर कई कई बार ऐसे चांसेस हो जाते हैं कि आपको थ्योरी प्लस आपका एक और थ्योरी, मतलब दोनों थ्योरी आ जाती है, पर एक थ्योरी आना कंफर्म है यूनिट नंबर फर्स्ट में। तो यूनिट नंबर फर्स्ट में ज़्यादातर क्वेश्चन पूछा जाता है कि कॉस्ट अकाउंटिंग क्या है, इसकी चार टेक्निक्स बताइए और ऑब्जेक्टिव्स बताइए कॉस्ट अकाउंटिंग के। ठीक है, और मैं आपको क्वेश्चन पूछता है प्रोडक्टिविटी अकाउंटिंग से प्रैक्टिकल पूछता है। ये आपको पूछा गया था 2021 में 3.1 इलस्ट्रेशन पूछा गया था, पेज नंबर है 3.14। कौन सी बुक? ओसवाल, मोदी, मंगल। फिर भी अब बच्चे बोलते हैं कि मैम आप मुझे स्क्रीनशॉट दे के भेजिए, इस, इससे अच्छा मैं आपको यही बता देती हूँ कि वो इलस्ट्रेशन कौन सा है। ये देखिए इलस्ट्रेशन नंबर 3.1, पेज नंबर 3.14, इसका इलस्ट्रेशन नंबर फर्स्ट आया था। ये का यही सेम को इलस्ट्रेशन आपका 2021 में आया था। ठीक है, आप देख सकते हो इसमें activity ratio, efficiency ratio, capacity ratio calculate करना है और आपको कुछ इंफॉर्मेशन गिवन है। तो इसका सॉल्यूशन आपको मैं यहाँ शो कर देती हूँ। इन क्वेश्चन को जरूर करना। ठीक है, सबसे पहले एक्टिविटी रेशियो निकाला, एफिशिएंसी रेशियो, फिर कैपेसिटी रेशियो। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा कि ये वाला क्वेश्चन आया था। आप वीडियो को पॉज करिए और इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो आपको मैंने प्रैक्टिकल बता दिया है कि ये वाला आपको 2021 में आया था, पर अगर थ्योरी आती है इस चैप्टर से तो आपको थ्योरी पूछा जाएगा, explain the concept of productivity, how it is measure, कैसे मेजर किया जाता है और कौन कौन सी डिफिकल्टीज होती है प्रोडक्टिविटी मेजर करते वक्त, ठीक है, ये आपको बताना। तो यूनिट नंबर फर्स्ट आपको क्लियर हो गया होगा। अगर आप थ्योरी के बेसिस पे जा रहे हो तो कॉस्ट अकाउंटिंग आप अच्छे से कर लीजिए, ठीक है, और आप प्रोडक्टिविटी अकाउंटिंग का ये वाला क्वेश्चन कर लीजिए। अगर आप प्रैक्टिकल के बेसिस पे जा रहे हो तो प्रोडक्टिविटी अकाउंटिंग बुक है ओसवाल मोदी मंगल, इसकी सारी इलस्ट्रेशन आपको कंप्लीट कर लेना है अगर आप 100% प्रैक्टिकल करना चाहते हो तो, ठीक है। अब आप यूनिट नंबर सेकंड पे चलती हूँ, जो आपको ऐसा का ऐसा क्वेश्चन आपको वहाँ पेपर पे ज़रूर मिल जाएगा, क्योंकि हर साल क्या होता है लेबर टर्नओवर रेशियो से एक प्रैक्टिकल पूछता ही है, तो इस साल भी पूछेगा। ये मैंने अपने लास्ट ईयर के पेपर के बेसिस पे मैंने आपको यहाँ बताया है। अगर आपको लेबर टर्नओवर के रेशियोज चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे बताइए, या मैं आपको वीडियो के एंड में आपको बता दूंगी लेबर टर्नओवर रेशियो से कौन-कौन से क्वेश्चंस आए हुए हैं उस बुक के, ठीक है। और मैं बात करते हैं, और मैं आपका आता है एक थ्योरी आता है, हंड्रेड पर, हंड्रेड वन परसेंट थ्योरी ही आती है, वो आती है आपकी कॉस्ट रिडक्शन और कॉस्ट कंट्रोल में डिफरेंस क्या होता है, या, या तो इन दोनों का मतलब पूछ लेगा या पूछ लेगा कि इन दोनों में डिफरेंस बताइए, ठीक है। और ये पूछ सकता है कि वैल्यू एनालिसिस पे शॉर्ट नोट लिखिए। तो यूनिट नंबर सेकंड को आपको प्रायोरिटी फर्स्ट रखना है, क्योंकि आपको पता ही होगा कि यूनिट नंबर सेकंड में आपको यही क्वेश्चन पूछेगा, एक तो प्रैक्टिकल पूछेगा लेबर टर्नओवर रेशियो से, इसलिए आप इससे थ्योरी बिल्कुल मत करना, थ्योरी करो तो आप इन दोनों चैप्टर से जरूर करना, ठीक है। यूनिट नंबर सेकंड पहले करना है, आपको पास होना है तो, ठीक है। अब यूनिट नंबर थर्ड पे चलते हैं। यूनिट नंबर थर्ड आपको बहुत लेंदी यूनिट है, जिसमें आपको 3-4 चैप्टर्स आपके प्रैक्टिकल के आते हैं। तो यूनिट नंबर थर्ड में भी 101% क्या होता है, एक प्रैक्टिकल आता है, वो प्रैक्टिकल आता है आपका इन्वेंट्री कंट्रोल, बीपी और OR application of cost control से। तो इनमें से कोई कंफर्म नहीं बता सकता है कि इनमें से सबसे पहले कौन सा आएगा। फिर भी मैंने जो लास्ट ईयर पेपर्स देखे तो मैंने ये नोटिस किया है कि जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा गया है वो पूछा गया है यूनिट नंबर 8 से पूछा गया है। तो अगर आप प्रैक्टिकल के बेसिस पर जा रहे हो तो सबसे पहले आप प्रैक्टिकल करना इन्वेंट्री कंट्रोल से करना, ठीक है। और मैं आप मैं बोलूँ तो प्लीज़ प्लीज़ ट्रांसफ़र प्राइसिंग से आप थ्योरी करके जाइए। थ्योरी पूछेगा कि what is transfer pricing क्या होती है, एक्सप्लेन इट्स ऑब्जेक्टिव्स, ठीक है, ये थ्योरी ज़रूर करके जाइए। पर कभी-कभी ऐसा होता है कि एग्जामिनर के माइंड में हो जाता है कि बच्चे थ्योरी ही करके आते हैं, प्रैक्टिकल करके नहीं आते, तो वो कभी-कभी ये करता है कि सेम यूनिट में दोनों ही प्रैक्टिकल दे देता है, ठीक है। तो सेम यूनिट में प्रैक्टिकल दे देता है। ऐसा 2021 में हुआ था, जिसमें क्या हुआ था कि इससे भी प्रैक्टिकल आया था और इससे भी प्रैक्टिकल आया था। तो ट्रांसफर प्राइसिंग से जो प्रैक्टिकल आया था वो आपका आया था 10.4 पेज इलस्ट्रेशन है, पेज नंबर है 10.10। आपको मैं यहाँ शो कर देती हूँ, जिससे आप ये वाला क्वेश्चन भी आप करके जाओ।
ये वाला क्वेश्चन देख लीजिए, ये वाला क्वेश्चन आपका 2021 में आया था, प्रैक्टिकल क्वेश्चन है ये, ठीक है। इसके आगे भी ये क्वेश्चन कैरी ऑन हो रहा है, आई होप आपने ये देख लिया होगा। अब इसके इसके आगे जो क्वेश्चन आया है वो ये देख लीजिए। आई होप आपको यूनिट नंबर थर्ड समझ में आ, आ गया होगा, ठीक है। प्रैक्टिकल नंबर फर्स्ट आया था आपका 2021 में, ठीक है। इसके अलावा मैंने एक अपने खुद की साइड से एक important question बताया 10.4, जो पेज नंबर 10.10 पे है, ठीक है, वो वाला भी ज़रूर करना। और आपको यूनिट नंबर थर्ड में आपको क्लियर हो गया है कि इससे एक प्रैक्टिकल आता है। अगर ट्रांसफर प्राइस से प्रैक्टिकल आता है तो आप इन इन क्वेश्चनों को आप कर लेना, वरना आप थ्योरी आप ये वाली कर सकते हो। तो पर मेरी सजेशन ये है कि यूनिट नंबर थर्ड आपको लास्ट में करना चाहिए, क्योंकि ये बहुत लेंदी है, इसमें बहुत सारे चैप्टर्स है, ठीक है। अब यूनिट नंबर फोर्थ पे चलते हैं। यूनिट नंबर फोर्थ में आपके तीन चैप्टर आते हैं। एक तो बजटरी कंट्रोल से प्रैक्टिकल आता है और थ्योरी आती है। तो प्रैक्टिकल में अभी बता दूंगी, थ्योरी देखते हैं पहले कि इसमें meaning, advantages, disadvantages of budgetary control, ठीक है। प्रैक्टिकल आपको मैं बता दूंगी अभी। और मैं आपको पूछा गया है वैल्यू चेन एनालिसिस क्या होता है, balance score card, life cycle costing, activity based costing क्या होती है। आपको अगर आप थ्योरी करके जाना चाहते हो यूनिट नंबर फोर से तो आप ये कर सकते हो और ये वाला कर सकते हो। और यूनिट नंबर फोर्थ में आपको इसका प्रैक्टिकल बता रही हूँ बजटरी कंट्रोल का, जो 2023 में आया है। पेज नंबर है 11.37 और नंबर है 11.13, जो आपको बुक में अभी शो करने वाली हूँ मैं। ये देखिए 11.13 प्रिपेयर ए फ्लेक्सिबल बजट, मतलब फ्लेक्सिबल बजट का आपका क्या आया था, एक क्वेश्चन आया था जो आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। प्रोडक्टिविटी एट 50% कैपेसिटी, ये क्वेश्चन आगे भी कैरी ऑन हो रहा है, ये देख लीजिए। इसके आगे जो क्वेश्चन आया है ये वाला, इसमें आपको सॉल्यूशन भी गिवन है, आप देख सकते हो सॉल्यूशन किस तरीके से किया गया है। ये है आपका 2023 में आने वाला क्वेश्चन। और मैं आपका है value chain analysis, analysis, balance score card, life cycle costing, activity based costing, ठीक है। यूनिट नंबर फोर्थ आपको क्लियर हो गई होगी। अब यूनिट नंबर फिफ्थ पे चलते हैं, जो बहुत ज़्यादा रिस्की है, क्योंकि इस यूनिट में हमेशा ज़्यादातर ऐसा होता है कि दोनों ही क्वेश्चन प्रैक्टिकल पूछ लेता है। अगर जो थ्योरी के बेसिस पर जाना चाहते हैं स्टूडेंट्स के लिए बहुत डिफिकल्टी आ जाती है कि वो क्वेश्चन कैसे अटेम्प्ट करें, क्योंकि वो थ्योरी के बेसिस पे गए हैं तो प्रैक्टिकल अटेम्प्ट नहीं कर पाते हैं। तो यूनिट नंबर फिफ्थ की मैं बात बोलूँ तो ये आप स्टैंडर्ड कॉस्टिंग का आप चैप्टर निकाल के ज़रूर जाइए, ठीक है। और स्टैंडर्ड कॉस्टिंग से पिछली बार जो क्वेश्चन आया था, मतलब 2023 में जो क्वेश्चन आया था वो आया था explain the method of disposal of material and labour cost variance, ठीक है। और मैं आपको है ना एक प्रैक्टिकल 100% पूछता ही है, जो आपको अभी मैं बता दूंगी, पेज नंबर 15.7 और इलस्ट्रेशन 15.3, ये आपको अभी शो करती हूँ मैं।
ये देख लीजिए 15.3 जो 2021 में आया था, इसमें फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट वेरिएंस निकालना है, ठीक है। ये थोड़ा मेसी हो गया है तो इसे इग्नोर करना। इसके आगे भी ये क्वेश्चन है और जो क्वेश्चन अभी मैंने शो किया था उसका ये सॉल्यूशन है नेक्स्ट पेज पे, जिसमें overhead cost variance, expenditure variance, volume variance और इसका वेरिफिकेशन, मतलब चेक की भी किया जाता है इसे अगर आपको देखना है तो। अब सेकंड देखते हैं 15.6 इलस्ट्रेशन पेज नंबर 15.10 पे। ये देख लीजिए, ये आपका ये क्वेश्चन आया है 15.6 इलस्ट्रेशन है overhead expenditure budget of a company, ठीक है। इसके आगे ये क्वेश्चन है यहाँ, इसका सॉल्यूशन यहाँ गिवन है। समझ में आ गया आपको। अब लास्ट देखेंगे पेज नंबर 14.23 और इलस्ट्रेशन 14.8। ये है जो आपका 2021 में आया था, क्योंकि 2021 में दोनों ही क्वेश्चन क्या आए थे, प्रैक्टिकल आए थे। ये देख लीजिए, इसमें मटेरियल कॉस्ट वेरिएंस निकालना है, ये क्वेश्चन है आपका और इसका सॉल्यूशन ये वाले हैं। सब यूजेस वेरिएंस निकालना, फिर इसकी ये चार्ट टेबल बनेगी, ठीक है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब मैंने लास्ट में आपको प्रॉमिस किया था कि लास्ट में जो लेबर कॉस्ट कंट्रोल से जो क्वेश्चन आते हैं वो आपको मैं बताऊंगी। अब वो देख लेते हैं। ये 4.6 इलस्ट्रेशन आपका 2021 में आया था। आपको मैं बता दूं, लेबर कॉस्ट एनालिसिस में हमेशा जो क्वेश्चन पूछता है हमेशा इस पैटर्न का पूछता है। जब इतने इसके ऐसा पैटर्न जहां भी मिले आपको, उनको उन क्वेश्चनों को आपको पूरा करना है, ठीक है। आपको बुक का मैंने आपको बता ही दिया, इसका मैं सॉल्यूशन आपको मैं अभी बता देती हूँ। देखो, इसका सॉल्यूशन आपको है separation rate method, replacement rate method, flux rate method, इसका आपका सॉल्यूशन है, ठीक है। इसी का ही पूछेगा, मतलब सेपरेशन का पूछेगा, रिप्लेसमेंट का पूछेगा, फ्लक्स रेट मेथड का आपको पूछेगा। तो इस टाइप का ही क्वेश्चन पूछता है। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना।
और लास्ट में मैं आपको ये भी बता देती हूँ कि आपको इनमें से सबसे पहले कौन सी यूनिट करनी है। सबसे पहले आपको यूनिट नंबर सेकंड करनी है, जिसमें लेबर टर्नओवर रेशियो हो सके तो आप ज़रूर करना, क्योंकि वो जो मेथड अभी मैंने बताया है वो वाले उस मेथड्स का ही प्रैक्टिकल आपको वहाँ पूछता है ये। तो अगर प्रैक्टिकल करना चाहते हो ये, अगर थ्योरी करके जाना तो ये वाला दो क्वेश्चन आपको वहाँ ज़रूर मिल जाएगा। इसके अलावा आपको यूनिट नंबर फर्स्ट आपको पहले कंप्लीट करनी है, जिसमें आपका कॉस्ट अकाउंटिंग क्या होती है, टेक्निक्स, ऑब्जेक्टिव, फीचर्स आपको बताना है, ठीक है। Unit number second, unit number first आपको आई होप क्लियर हो गई होगी। इसके बाद आपको यूनिट नंबर फिफ्थ पूरा पहले करना है, क्योंकि यूनिट नंबर फिफ्थ में आपको क्या आता है, स्टैंडर्ड, आपको स्टैंडर्ड कॉस्टिंग से क्वेश्चन पूछता ही है, प्रैक्टिकल पूछ लेता है, जो प्रैक्टिकल अभी मैंने आपको शो कर दिया है। तो यूनिट नंबर थर्ड पे सेकंड पहले करिए, यूनिट नंबर फर्स्ट पहले करिए, फिर बाद में आप यूनिट नंबर फिफ्थ करिए। इसके अलावा फिर आपको कौन सा करना है, आपको करना है यूनिट नंबर फोर्थ, जिसमें बजटरी कंट्रोल से प्रैक्टिकल पूछता है मोस्टली, और बाकी के दो दो सब्जेक्ट बचते हैं। अगर आप इन थ्योरी को करके जाना चाहते हो आप करके जरूर जाइए, आपको क्वेश्चन अटकेगा नहीं नहीं। लास्ट में आप यूनिट नंबर थर्ड करिए। तो आपको समझ में आ गया होगा, होगा कि आपको पहले कौन सा करना है, कौन सा चैप्टर छोड़ना है, जिससे आप कम टाइम में कैसे अच्छा स्कोर कर सको, ठीक है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है, कोई भी डाउट है, क्वेश्चन पूछना है, इंस्टाग्राम पे मैसेज करिए commerce with me के नाम से, सबका रिप्लाई करती हूँ, आपका भी करूँगी। और आपने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और बेल आइकन प्रेस कर दी होगी, और लाइक तो आप स्टार्टिंग में ही कर देते हो। And thank you for watching and keep supporting. Bye.